एक बार की बात है, एक राजकुमारी थी, जिसके लिए एक के बाद एक कई प्रेमी उसके महल में आए और उसे पाने की कोशिश की। लेकिन उसे ऐसा लगा कि उनमें से हर कोई उसे देखे बिना ही उसे देख रहा था। उसने अपना सिर हिलाया और आह भरी। वे ऐसे व्यवहार करते हैं जैसे राजकुमारी के लिए उसके बढ़िया मुकुट और शाही पोशाक के अलावा और कुछ नहीं है। एक दोपहर इनमें से एक प्रेमी के चले जाने के बाद राजकुमारी ने कहा, ये बर्दाश्त से बाहर है। कभी कभी मैं चाहती हूँ कि मैं फिर से छोटी हो जाऊँ, इससे पहले कि मुझे इन सभी प्रेमियों से निपटना पड़े। उसे एक पसंदीदा गेंद विशेष रूप से याद आती थी, जिसे जब वह हवा में फेंकती थी तो धूप में चमक उठती थी। मुझे आश्चर्य है कि उस गेंद का क्या हुआ, उसने सोचा। एक त्वरित खोज और वह वहां थी। खुशी से भारी उसने अपनी गेंद को अपनी छाती से दबाया और महल के बाहर आंगन में भाग गई, जहां उसने उसे और अधिक ऊंचा फेंक दिया। एक बार उसने गेंद को पहले से कहीं ज्यादा ऊपर फेंका और जब वह उसे पकड़ने के लिए दौड़ी तो वह एक पेड़ के तने से टकरा गई। जब गेंद नीचे गिरी तो वह सीधे शाही कुएं में जा गिरी। वह उसे उठाने के लिए दौड़ी, लेकिन जब तक वह वहां पहुंची तब तक वह कुएं के पानी में उसे देख नहीं पाई। ये भयानक है, वह विलाप करती हुई बोली, मेरी गेंद इस कुएं में खो गई। तभी एक हरे रंग का मेढक पानी से ऊपर आया। मेढक ने कहा, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? हाँ, तुम कर सकते हो, राजकुमारी ने कहा। उसे लगा कि यह अजीब है कि एक मेढक बोल सकता है, लेकिन फिर भी उसे वह गेंद चाहिए थी। तुम जाकर मेरी गेंद उस कुएं से ले आओ। कोई बात नहीं, मेढक बोला, लेकिन पहले मुझे तुमसे कुछ पूछना है। मुझसे पूछो। क्या? राजकुमारी ने कहा। मेढक ने कहा, आज तुम मेरे साथ समय बिताओ। राजकुमारी ने कहा, मुझे नहीं मालूम कि इसका क्या मतलब है। आज बस मेरे साथ समय बिताओ, मेढक ने दोहराया। ठीक है, ठीक है, राजकुमारी ने कहा, अब जाओ और मेरी गेंद ले आओ। आज बस मेरे साथ समय बिताओ, मेढक ने दोहराया। मेढक ने कहा, इस पर वह कुएं में गहराई तक गोता लगाने लगा। कुछ क्षण बाद वह एक हाथ में गेंद को ऊपर उठाए, टपकती हुई और चमकती हुई ऊपर आया। तुमने ये कर दिखाया, राजकुमारी ने उससे यह बात लेते हुए कहा। वह जाने के लिए मुड़ी। एक मिनट रुको, मेढक बोला, तुमने आज मेरे साथ समय बिताने का वादा किया था। मैंने पहले ही कर लिया है, उसने कंधे उचकाते हुए कहा। राजकुमारी बिना पीछे देखे महल की ओर चल दी। एक बार की बात है, एक राजकुमारी थी जिसके लिए एक के बाद एक कई प्रेमी उसके महल में आए और उसे पाने की कोशिश की, लेकिन उसे ऐसा लगा कि उनमें से हर कोई उसे देखे बिना ही उसे देख रहा था। उसने अपना सिर हिलाया और आह भरी। वे ऐसे व्यवहार करते हैं जैसे राजकुमारी के लिए उसके बढ़िया मुकुट और शाही पोशाक के अलावा और कुछ नहीं है। एक दोपहर इनमें से एक प्रेमी के चले जाने के बाद राजकुमारी ने कहा, ये बर्दाश्त से बाहर है। कभी कभी मैं चाहती हूँ कि मैं फिर से छोटी हो जाऊं, इससे पहले कि मुझे इन सभी प्रेमियों से निपटना पड़े।
उसे एक पसंदीदा गेंद विशेष रूप से याद आती थी, जिसे जब वह हवा में फेंकती थी तो धूप में चमक उठती थी। मुझे आश्चर्य है कि उस गेंद का क्या हुआ, उसने सोचा। एक त्वरित खोज और वह वहां थी। खुशी से भारी उसने अपनी गेंद को अपनी छाती से दबाया और महल के बाहर आंगन में भाग गई, जहां उसने उसे और अधिक ऊंचा फेंक दिया। एक बार उसने गेंद को पहले से कहीं ज्यादा ऊपर फेंका और जब वह उसे पकड़ने के लिए दौड़ी तो वह एक पेड़ के तने से टकरा गई। जब गेंद नीचे गिरी तो वह सीधे शाही कुएं में जा गिरी। वह उसे उठाने के लिए दौड़ी, लेकिन जब तक वह वहां पहुंची तब तक वह कुएं के पानी में उसे देख नहीं पाई। ये भयानक है, वह विलाप करती हुई बोली, मेरी गेंद इस कुएं में खो गई। तभी एक हरे रंग का मेढक पानी से ऊपर आया। मेढक ने कहा, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? हाँ, तुम कर सकते हो, राजकुमारी ने कहा। उसे लगा कि यह अजीब है कि एक मेढक बोल सकता है, लेकिन फिर भी उसे वह गेंद चाहिए थी। तुम जाकर मेरी गेंद उस कुएं से ले आओ। कोई बात नहीं, मेढक बोला, लेकिन पहले मुझे तुमसे कुछ पूछना है। मुझसे पूछो। क्या? राजकुमारी ने कहा। मेढक ने कहा, आज तुम मेरे साथ समय बिताओ। राजकुमारी ने कहा, मुझे नहीं मालूम कि इसका क्या मतलब है। आज बस मेरे साथ समय बिताओ, मेढक ने दोहराया। ठीक है, ठीक है, राजकुमारी ने कहा, अब जाओ और मेरी गेंद ले आओ। आज बस मेरे साथ समय बिताओ, मेढक ने दोहराया। मेढक ने कहा, इस पर वह कुएं में गहराई तक गोता लगाने लगा। कुछ क्षण बाद वह एक हाथ में गेंद को ऊपर उठाए, टपकती हुई और चमकती हुई ऊपर आया। तुमने ये कर दिखाया, राजकुमारी ने उससे यह बात लेते हुए कहा। वह जाने के लिए मुड़ी। एक मिनट रुको, मेढक बोला, तुमने आज मेरे साथ समय बिताने का वादा किया था। मैंने पहले ही कर लिया है, उसने कंधे उचकाते हुए कहा। राजकुमारी बिना पीछे देखे महल की ओर चल दी। भाग दो, एक विशेष अतिथि। उस रात जब राजकुमारी अपने परिवार और शाही सलाहकारों के साथ भोजन पर बैठी थी, तभी दरवाजे पर दस्तक हुई। एक नौकर ने दरवाजा खोला, लेकिन वहां कोई नहीं था। मेढक नीचे खड़ा होकर अपना गला साफ करने लगा। ओह, वहां नीचे, नौकर ने आश्चर्यचकित होकर कहा। राजकुमारी ने आज मेरे साथ समय बिताने का वादा किया था, मेढक ने जितनी ऊंची आवाज में हो सकता था कहा। तो मैं यहाँ हूँ बेटी, राजा ने मेज के दूर वाले छोर से कहा। क्या तुमने आज इस मेढक के साथ समय बिताने का वादा किया था, जैसा कि वह दावा करता है? अगर मैंने ऐसा किया तो क्या होगा? राजकुमारी ने कंधे उचकाते हुए कहा। कुछ देर रुकने के बाद उसने कहा, अच्छा तो ठीक है, अंदर आ जाओ। क्या तुमने आज इस मेढक के साथ समय बिताने का वादा किया था, जैसा कि वह दावा करता है? नौकरों ने जल्दी से मेढक के लिए एक नई जगह तैयार की और वह शाही खाने की मेज पर चढ़ गया। बातचीत राज्य में चिंता का विषय बन गई। शाही सलाहकारों में से किसी को भी नहीं पता था कि इस मामले को कैसे संभाला जाए। पिताजी, अगर मैं ऐसा कर सकती हूँ, राजकुमारी ने कहा।
शायद हम, रुको, राजा ने उसकी बात काटते हुए कहा, मेरे पास पर्याप्त सलाहकार हैं, मेरा विश्वास करो। अगर मैं ऐसा कर सकता हूँ, मेढक ने कहा, और यह पहली बार था जब उसने मेज पर बात की थी। एक राजकुमारी के पास उसके सुंदर मुकुट और शाही पोशाक के अलावा और भी बहुत कुछ है। राजकुमारी ने मेढक को घूर कर देखा। ये छोटा मेढक और कोई नहीं, कैसे समझ सकता था कि वह अंदर से कैसा महसूस कर रही थी। खाने के बाद मेढक ने राजकुमारी को प्रणाम किया और कहा, तुमने जो कहा था वो कर दिया है। अब मेरे जाने का समय हो गया है। नहीं, रुको, राजकुमारी ने कहा, इतनी देर नहीं हुई है। बगीचे में टहलने के बारे में क्या ख्याल है? मेढक बहुत खुश हुआ। भाग तीन, शाम की सैर। वे दोनों शाही बगीचे में टहल रहे थे। मेढक पत्थर की दीवार पर उछल रहा था ताकि वह और राजकुमारी एक ही स्तर पर हों और आसानी से बात कर सकें। वे कई बातों पर हंसे। बाद में जब सूरज डूबा तो उन्होंने आसमान में छाने वाली गहरी गुलाबी लाल धारियों की प्रशंसा की। राजकुमारी ने कहा, तुम्हें पता है, आज रात तुम्हारे साथ रहना जितना मैंने सोचा था उससे कहीं अधिक मजेदार था। मेढक ने कहा, मैंने भी तुम्हारे साथ अच्छा समय बिताया। राजकुमारी ने हंसते हुए कहा, कौन जानता था। वह झुकी और मेढक के गाल पर हल्के से चूमा। तुरंत ही बादल और धुएं का गुबार छा गया। छोटा हरा मेढक एक युवा राजकुमार में बदल गया। राजकुमारी आश्चर्य से उछल पड़ी और उसे कौन दोषी ठहरा सकता है। राजकुमार, जो अभी कुछ देर पहले मेढक था, ने जल्दी से राजकुमारी से कहा कि चिंता मत करो। उसने कहा कि सालों पहले एक दुष्ट चुड़ैल ने उस पर जादू कर दिया था कि उसे तब तक मेढक ही रहना होगा जब तक कि उसे कोई राजकुमारी चूम न ले। चुड़ैल ने एक दुष्ट हंसी हंसते हुए कहा था, ऐसा कभी होगा। लेकिन अब ऐसा हुआ। राजकुमारी जानती थी कि यह सच होना चाहिए। राजकुमार की आवाज का लहजा, वह उसकी बात कैसे सुनता था, और खास तौर पर उसकी आंखें, ये सब एक जैसे थे। अब जब मेढक राजकुमार के रूप में अपने असली रूप में लौट आया था, तो वे दोनों एक अलग तरीके से एक साथ समय बिता सकते थे। शादी के कई साल बाद उन्होंने एक कलाकार को उसकी पसंदीदा गेंद रखने के लिए एक सुंदर नक्काशीदार कटोरा बनाने के लिए काम पर रखा। उन्होंने नक्काशीदार कटोरा अपने शाही भोजन कक्ष की मेज पर रखा और जब महल की खिड़कियों से सूरज की रोशनी अंदर आई तो गेंद सभी को देखने के लिए चमक उठी।